इस व्याख्यान में हम लोग चर्चा करेंगे मल और अग्नि के बारे में, जिसके अंतर्गत मल का परिचय, मल के प्रकार, स्वेद का परिचय, स्थान, कर्म, वृद्धि व स्वेद क्षय के लक्षण, मूत्र का परिचय, स्थान, कर्म, वृद्धि व क्षय के लक्षण, पुरीष का परिचय, स्थान, कर्म, वृद्धि और पुरीष क्षय के लक्षण। उसके बाद अग्नि, अग्नि का परिचय, प्रकार, जठराग्नि और उसके प्रकार। मल का बारे में अष्टांग संग्रह में कहा गया है, मलिनीकरणा दाहार मलत्वान मलाहा। जो शरीर को मलिन करते हैं वे मल कहलाते हैं। जो हम भोजन ग्रहण करते हैं उस भोजन के पाचन और अवशोषण के पश्चात जो अनुपयोगी पदार्थ हमारे शरीर में बच जाते हैं उन्हें मल कहा जाता है। स्वस्थ रूप से शरीर को धारण करने के कारण इन्हें देह का मूल भी कहा जाता है। यदि मल के निष्कासन में कमी अधिकता हो जाती है तो हमारा शरीर रोगी हो जाता है। जैसे कि कहा भी गया है, जायन्ते विविधा रोगाः प्रायशो मल संचयात् सर्वेषामेव रोगाणां निदानं कुपिता मलाः। अर्थात विविध प्रकार के रोग मल के संचय होने पर हो जाते हैं और सभी रोगों का निदान कुपित मल को बाहर निकालना है। मल के प्रकारों की अगर हम बात करें तो धातुओं से जो धातुओं का निर्माण होता है, अगली धातु का जो पोषण होता है, उसके बाद सूक्ष्म पोषक तत्व और सूक्ष्म मल पदार्थों का निर्माण भी होता है। सप्तदूष्यो मलः मूत्रकृश स्वेदादयोपि च, अर्थात सातों धातुओं के मल, साथ ही मूत्र, पुरीष, स्वेद, अधोवायु, विकृत कफ, पित्त, कर्ण, नासिका, नेत्र, मुख और जननावयवों से मल निकलते हैं। साथ ही केश, रोम, नख और हमारी त्वचा से भी मल निकलते हैं। तो मूत्र और पुरीष को मुख्य मल माना गया है। अब हम स्वेद की बात करते हैं। स्वेद की परिभाषा देते हुए चरक ने कहा है, मल स्वेदस्तु मेदसः। स्वेद मेद धातु का मल है। स्वेद का मूल अर्थात उत्पत्ति स्थान मेद व रोमकूप है। मात्रा की बात करते हुए कहा गया है, तदुदकम दशांजलि प्रमाणम। शरीर में स्वेद की मात्रा दस अंजलि प्रमाण होती है। स्वेद के कार्यों की चर्चा करते हुए कहा गया है, स्वेदः क्लेदत्वक सुकुमार्यकृत, अर्थात शरीर में क्लेद, त्वचा की आर्द्रता और सुकुमारिता को बनाए रखना स्वेद का कार्य है। स्वेद वृद्धि से त्वचा में दुर्गंध, कंडू उत्पन्न हो जाता है, अर्थात खुजली या फंगस कह सकते हैं कंडू को हम। स्वेद वृद्धि के लक्षणों की चर्चा करते हुए कहा गया है कि स्वेद वृद्धि होने से जो लक्षण दिखाई देते हैं, स्वेदनाश, अस्थि अतिस्वेद, शरीर में रुक्षता, अति चिकनापन, अंगों में जलन, रोमहर्ष आदि। स्वेद क्षय के लक्षण, रोमकूपों का अवरोध, त्वचा की रुक्षता, त्वचा का फटना व रोमपात होना। स्वेद क्षय के लक्षण कारण जो हैं उनकी चर्चा की जाए तो व्यायाम, अति धूप, शीत, उष्णता का व्यतिक्रम से सेवन, क्रोध, शोक और भय के समय भी से भी स्वेद क्षय होता है। दूसरा जो मल है वो मूत्र है और इसे आहार जो हम ग्रहण करते हैं उसके जलीय भाग का जो सार द्रव पदार्थ बचता है और मूत्राशय में पहुंच जाता है, वह मूत्र कहलाता है। मूत्र के कार्य शरीर को आर्द्रता प्रदान करना, विषैले पदार्थों को बाहर निकालना। मूत्र क्षय के लक्षण वस्ती प्रदेश में जलन, मूत्र निष्कासन के समय पीड़ा, मूत्र की कमी, रंग का विवर्ण होना, अधिक प्यास लगना तथा मुख का सूखना आदि। मुख मूत्र वृद्धि के कारण अधिक मात्रा में मूत्र स्राव होना, बार बार मूत्र त्याग की इच्छा, वस्ती प्रदेश में पीड़ा, पेट का फूलना आदि मूत्र वृद्धि के कारण हैं। मूत्र वेग में भी जल पीना, वेग रोकना आदि। पुरीष की बात करें तो पुरीष जो किट भाग होता है हमारे मल का, उसको पुरीष कहते हैं। पक्वाशयं तु प्राप्तस्य शोष्यमाणस्य वायुना परिपिंडित पक्वस्य वायुः स्यात् कटुभावता। आहार के पाचन के पश्चात जलीय अंश और पोषण को सुखाकर जो पिंडीभूत भाग बचता है वह मल पदार्थ पुरीष कहलाता है। पुरीष के कार्य शरीर को धारण करना, अवशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर निकालना। पुरीष क्षय के लक्षण हृदय, पार्श्व, आंत्र में सशब्द वायु का कष्ट देते हुए ऊपर को जाना पुरीष क्षय के लक्षण हैं। पुरीष वृद्धि के लक्षण कुक्षी अर्थात पेट के निचले हिस्से का फूलना, पीड़ा और शरीर में भारीपन आना। पुरीष दुष्टि के कारण वेग रोकना, अधिक खाना, अजीर्ण होना, बिना पचे खाना या पाचन Agni का कमजोर होना पुरीष दुष्टि के कारण है। और पुरीष दुष्टि पर हमारे शरीर में जो लक्षण दिखाई देते हैं, मल त्याग में आवाज़, कष्ट के साथ द्रव पदार्थ बाहर निकालना, गांठ युक्त व बहुत मात्रा में मल निकलना, ये पुरीष दुष्टि के लक्षण हैं।
तो मल अगर सम मात्रा में, पर्याप्त मात्रा में बाहर निकलता है तब तो ठीक है। कोई भी मल कम या ज़्यादा निकलता है तो उसके दुष्प्रभाव शरीर में दिखाई देते हैं, शरीर रोगी हो जाता है, कमज़ोर हो जाता है। इसलिए हर एक व्यक्ति को अपने मल का भी ध्यान रखना है कि पर्याप्त मात्रा में निकलता है कि नहीं। अब हम बात करते हैं अग्नि की। भोजन को शरीर के अनुरूप ढालने की क्रिया को पूरा करने वाला जो तत्व है वह अग्नि कहलाता है। शरीर में अग्नि का स्थान इसीलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि पाचन करना, पोषक पदार्थों को उनके स्थान पर पहुंचाना और शरीर में तेज आदि प्रदान करना अग्नि के काम होते हैं। अग्नि कम या अधिक होने पर शरीर में रोग हो जाते हैं और नष्ट हो जाने पर मृत्यु भी हो सक, हो जाती है। अंगति व्यापनोति इति अग्नि, व्याप्त रहने वाला पदार्थ या प्रगतिशील धातु अग्नि कहलाता है। इसे वैश्वानर, सर्वपाक, तनुनपाक, शुचि जैसे नामों से भी जाना जाता है। अग्नि के कार्य की चर्चा करते हुए आचार्य चरक ने कहा है, आयु वर्णम बलम स्वास्थ्यम उत्साहोचौ प्रभा। ओजस्तेजस्योग्न्यः प्राणाश्चोक्ता देहाग्नि हेतुकः। अग्नि के प्रकारों की जब चर्चा की जाती है तो अग्नि के तेरह प्रकार हैं जो हमारे शरीर में होती है। पांच प्रकार की भूत अग्नियाँ, सात प्रकार की धातु अग्नियाँ और एक जठराग्नि जिसे हम पाचक अग्नि के नाम से भी जानते हैं। भूत अग्नियाँ में भौमाग्नि, आन्याग्नि, भौमाग्नि को हम लोग भूमि से संबंधित, आन्याग्नि जल से संबंधित, आग्नेय अग्नि वायु से संबंधित, वायव्य आग्नेय अग्नि अग्नि से संबंधित, वायव्य अग्नि वायु से संबंधित, आकाश अग्नि आकाश से संबंधित मानते हैं। धात्वाग्नियों में सभी धातुओं के साथ अग्नि को जोड़कर रसाग्नि, रक्ताग्नि, मांसाग्नि, मेदाग्नि, अस्थियाग्नि, मज्जाग्नि, शुक्राग्नि पुरुषों में और रजोग्नि स्त्रियों में पाई जाती है। जठराग्नि जो भी खाद्य और पेय पदार्थों का हम ग्रहण करते हैं, उनका पाचन करके उन्हें धातुओं के द्वारा ग्रहण करने योग्य रूप प्रदान करती है और फिर उसे ओष, ओज ऊष्मा बल में परिवर्तित कर देना जठराग्नि का काम है। इसके चार प्रकार हैं। तीक्ष्ण तीक्ष्ण अग्नि, जो अनुकूल प्रतिकूल सब प्रकार से जो भी आहार हम लें, जैसे भी सेवन किया गया हो, शीघ्र अतिशीघ्र पचाकर पित्ताधिक से पचा देता है, उसे तीक्ष्ण अग्नि कहते हैं। मंदाग्नि, जो अग्नि सामान्य भोजन को भी पचाने में समर्थ ना हो, ऐसी अग्नि को मंदाग्नि कहते हैं। वो विषमाग्नि, जो कभी आहार को शीघ्र तो कभी धीरे धीरे पचाती है और कभी पचाने में भी सक्षम नहीं होती है, वह बात के कारण विषम रहती है, इसलिए उसे विषमाग्नि कहते हैं। समाग्नि भोजन की परिचित, परिमित, यथोचित मात्रा को एक निश्चित समय में अच्छी तरह से पचाने में जो सक्षम होती है, उसे समाग्नि कहते हैं। तो पाचन में अग्नि का मुख्य कार्य है और अग्नि की सम अवस्था शरीर को स्वस्थ रखती है, तेज ओज प्रदान करती है और विषम कम या ज़्यादा होना शरीर में रोगों को आमंत्रित करती है, शरीर को कमज़ोर करती है। आज का हमारा ये व्याख्यान यहीं समाप्त होता है। नमस्कार।